दोस्तों, आज के is video में हम बात करेंगे के भी ऑनलाइन फ़ीस किस प्रकार से आप भर पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। is video में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि kendriya vidyalay sangathan की ऑनलाइन फ़ीस कैसे जमा करते हैं। तो आप अपने मोबाइल से या लैपटॉप, पीसी किसी से भी घर बैठे आसानी से भर सकते हैं फ़ीस। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने गूगल क्रोम में के वी फीस टाइप करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर online fees collection Union Bank of India इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों click here for online fee collection fee payment, तो यहाँ से आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको click here for online payment वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगली स्टेप आती है यहाँ पर मेक पेमेंट। तो यहाँ पर आपको स्टूडेंट यूनिक आईडी डालना है इस बॉक्स में। यहाँ पर स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ डालना है या इस कैलेंडर से चॉइस करना है। उसके बाद में ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपका जो अकाउंट है लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका स्टूडेंट का नाम लिखा रहेगा, यहाँ पर डीओबी और यहाँ पर यूनिक कोड और यहाँ पर क्लास टेंथ इस तरीके से क्लास लिखा रहेगा। यहाँ पर स्कूल नेम लिखा रहेगा। उसके बाद में मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा नीचे साइड में, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों अगली स्टेप आती है आपकी जो डिटेल्स है स्टूडेंट डिटेल्स, तो यहाँ पर चेकआउट कर लेना है। सारी जो डिटेल्स है स्टूडेंट की, यहाँ पर स्टूडेंट नेम, यहाँ पर स्कूल का नेम, यहाँ पर कैटेगरी माइनॉरिटी, यहाँ पर एकेडमिक ईयर 2022-23 इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है इस बॉक्स में, यहाँ पर ईमेल आईडी डाल देना है और आपकी जो टोटल फीस है यहाँ पर आपको फ़ीस देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप ऑनलाइन फ़ीस आसानी से कर पाएंगे। नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड किसी से भी यहाँ से जैसे ही मेक पेमेंट पर क्लिक करना है, यहाँ से अपने अपनी फ़ीस जमा कर देना है। उसके बाद में दोस्तों जैसे ही फ़ीस सबमिट होगी तो यहाँ पर KVS fee payment response, तो यहाँ पर आपकी स्टूडेंट आईडी, यहाँ पर ट्रांजैक्शन आईडी और ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल सक्सेसफुल, तो यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। इस प्रिंट पर क्लिक करना है। पेमेंट हो गई है तो इस तरीके से आपको इसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास में रख लेना है। तो इसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास में रख लेना है और अपने स्कूल में सबमिट कर देना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप KVS फी ऑनलाइन अपने घर बैठे आसानी से फ़ीस जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।